नमस्ते दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम यहाँ पे एक नमकीन और एक बिस्किट्स की रेसिपी शेयर करेंगे, जो कि हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होता है और घर के ही सामान से बन के तैयार हो जाता है। आज हम यहाँ पे बेसन से इस तरीके की एक नमकीन की रेसिपी शेयर करेंगे और उसी के साथ ही हम गेहूँ के आटे से यहाँ पे एक बिस्किट्स की रेसिपी शेयर करेंगे, जो हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और घर में ही आपको थोड़े से सामान में बन के तैयार हो जाता है। तो सबसे पहले चलिए तैयारी कर लेते हैं अपने बिस्किट्स बनाने की। तो यहाँ पे सबसे पहले एक खाली बाउल ले लेंगे और उसमें तीन से चार चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे देसी घी ले लिया है। आप घी की जगह पे चाहे तो बटर भी ले सकते हैं, जैसा आपकी चॉइस हो। तो घी में ही बनाइएगा, तेल में नहीं बनाइएगा, टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और मैंने यहाँ पे पिसी हुई चीनी ले लिया है तकरीबन चार चम्मच के करीब। आप मीठा अपने हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद है। अब हम दोनों चीज़ों को बहुत अच्छा से मिक्स करेंगे। मिक्स क्या करेंगे, हम इन्हें बहुत अच्छा से फेंटेंगे। इतना फेंटेंगे कि इनका जो वेट है थोड़ा लाइट हो जाए और इनका कलर भी लाइट हो जाए। तो ये देखिए, थोड़ा सा आपको क्वांटिटी में भी ज़्यादा लग रहा होगा, ये फ्लफ़ी सा हमारा एक बन के तैयार हो गया है। चलिए कुछ सामान ऐड करते हैं। तो तकरीबन सिर्फ दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे ये सूजी ऐड किया है। ये महीन वाली सूजी है, बहुत मोटी वाली मत लीजिएगा। और उसी उसी के साथ ही एक कटोरी भर के मैंने यहाँ पे ये कोकोनट का जो पाउडर होता है उसको ले लिया है। और ये रेसिपी मैं यहाँ पे गेहूँ के आटे से बना रही हूँ। आप चाहें तो इसमें मैदा का भी यूज़ कर सकते हैं। आधा मैदा आधा गेहूँ का आटा ले लीजिए, या फिर पूरा मैदा ले लीजिए, या फिर पूरा गेहूँ का आटा ले लीजिए। मैं इसको हेल्दी वे में बना रही हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पे गेहूँ के आटे का यूज़ करूँगी। तो सारे चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच के करीब खाने वाला सोडा। आप इसकी जगह पे इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। चम्मच देखिए बहुत छोटी वाली है, उसके हिसाब से लीजिएगा। और उसी के साथ ही एक चम्मच मैंने यहाँ पे बेकिंग पाउडर ले लिया है। चार से पाँच ड्रॉप मैंने यहाँ पे वेनिला एसेंस का ले लिया है। अब हम सारी चीज़ों को खूब अच्छी तरीके से पहले मिक्स कर लेंगे। अच्छा से ही मिक्स करिएगा। तो ये मैंने देखिए सारे को अच्छा से मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा बीच में जगह करते हैं और हम इसका एक डो लगाएंगे, हार्ड डो, जो कि दूध से लगाएंगे।
दूध को जब भी डालिएगा तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि रूम टेम्परेचर का होना चाहिए। अगर फुल क्रीम का है तो बहुत अच्छी बात है। और दूध को हम बहुत थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे, एक साथ में नहीं डालेंगे बहुत सारा दूध, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो इसको हम एक हार्ड डो लगा के तैयार कर लेते हैं सबसे पहले। तो मैंने यहाँ पे डो लगा लिया है। अब मेरा देखिए बहुत टाइट डो है। तो इसको क्या करेंगे, ढक्कन लगाएँगे और इसको रेस्ट देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए, और तब तक हम अपने नमकीन की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये उबले हुए आलू ले लिए हैं। ये चार से पाँच आलू है, लगभग छोटे साइज़ की है। तो इसको हम क्या करेंगे, ये महीन वाले ग्रेटर से इसको ग्रेट कर लेंगे सबसे पहले। मोटा वाला से नहीं करिएगा और इसे कद्दूकस ही करना है। ये उबला हुआ आलू है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा और हमें इसे कद्दूकस ही करना है। इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। इसमें डाल देंगे हम तकरीबन दो चम्मच के करीब ये सूजी है। और उसी के साथ ही मैंने एक चुटकी से थोड़ा सा ज़्यादा हींग ले लिया है, वही सेम मैंने मंगरेला ले लिया है और हाफ चम्मच के करीब अजवाइन ले लिया है। इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक डाल दिया मैंने और अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच के करीब ये कुटी हुई गोल मिर्च है। कूट के ही डालिएगा, जो फ्रेश कुटी हुई गोल मिर्च होता है उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और एक चम्मच के करीब मैंने ये घर का बनाया हुआ मसाला डाला है। आप इसकी जगह पे किचन किंग मसाला या फिर मसालों में आपको कोई फ्लेवर पसंद है तो आप उसको डाल सकते हैं। हमारा ये जो नमकीन है थोड़ी खस्ता बने, फ्लफी बने बढ़िया से, तो उसके लिए मैंने हाफ चम्मच के करीब खाने वाला सोडा डाल दिया है। सारे चीज़ों को हम बहुत अच्छी तरीके से पहले मिक्स कर लेंगे। अच्छा से ही मिक्स करिएगा, सारी चीज़ें एक से हो जानी चाहिए। तो मैंने यहाँ पे सारे चीज़ों को मिक्स कर लिया अच्छा से। ये मैंने बेसन ले लिया है, ये मैंने चाल के ही लिया है बेसन। तो एक बार छान लीजिएगा बेसन को, तब लीजिएगा, गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। और मैंने दो कप के करीब बेसन डाल दिया है इसमें। हम इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे, जो हमारा आलू है उसी से हमारा ये डो लग के तैयार हो जाएगा। तो सारे चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे पहले। उसके बाद देखेंगे अगर पानी की ज़रूरत होगी तो एक से दो चम्मच यूज़ करेंगे, और नहीं तो ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसी हमारा जो ये आलू है उसी से हमारा ये डो लग के तैयार हो जाता है। तो ये तो रेडी हो गया है देखिए। अब हम इसको ढक्कन लगा के रेस्ट के लिए देंगे और अपना जो बिस्किट्स के लिए तैयार किए हैं डो उसको चेक कर लेते हैं।
ये देखिए, ये 10-15 मिनट के बाद अच्छा से फूल गया है। तो हम क्या करेंगे, एक बार इसको अच्छे तरीके से मसल लेंगे। मसलने से क्या है, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है। और हाफ मैंने आटा उसमें से ले लिया है। मेरे पास यहाँ पे सुविधा है तो इसलिए मैं बड़ी रोटी बना के इसको तैयार करूँगी। आप चकला ले रहे हैं तो उसके हिसाब से आप देख लीजिएगा। नीचे में थोड़ा थोड़ा सा ये डस्ट कर देंगे मैदा को, ताकि ये चिपके नहीं नीचे में। और इसको हम बेल के तैयार कर लेंगे एक बड़ी सी रोटी में। बहुत मोटी नहीं रहेगी, हाफ इंच से थोड़ी सी पतली रहेगी। मैं अभी आपको इसके मोटाई दिखाऊंगी आगे, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। आपको जहाँ मोटा लगेगा प्रेस करके आप उसको भी एक तरीके से सार कर लीजिएगा। अब इसको हमें कट नहीं करना है, सिर्फ निशान बनाना है। तो आप कोई सा भी अपना मनपसंद निशान इसमें बना सकते हैं। आप प्लेन भी रख सकते हैं, जैसे कांटे से भी ये बहुत अच्छा से बन जाता है। तो मैं यहाँ चाकू से इसको एक स्क्वायर शेप में बना ले रही हूँ। मेरे पास ये इस इस साइज़ की कटोरी है तो मैं इसी से बिस्किट्स को कट करूँगी। आपके पास कोई डब्बे वगैरह है, ढक्कन है तो आप उससे भी कर सकते हैं, ग्लास से कर सकते हैं। आप इनकी साइज़ अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे गोल कट किया है, आप चाहें तो इन्हें स्क्वायर भी चाकू से भी कट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा इतने मोटा होना चाहिए और इसको देखिए कितना अभी से सुंदर लग रहा है। रेडी होने के बाद ये और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको। तो यहाँ पे मैंने प्लेट को ग्रीस नहीं किया है, कोई घी तेल नहीं लगाया है, बस नॉर्मली मैंने इसमें सेट कर दिया है अपने जो बना के रखा था। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई को अच्छे से हीट कर लिया है, थोड़ा सा नमक डाल के, हाथ बचा के हम इसमें अपना प्लेट सेट कर देंगे। ढक्कन लगा के इसे कम से कम 10 से 15 मिनट तक हम इन्हें मीडियम टू हाई फ्लेम पे कुक करने देते हैं। ये देखिए 10 मिनट के बाद ही ये बहुत अच्छा से हमारा बिस्किट्स बन के तैयार हो गया है। तो हम इन्हें हाथ बचा के निकाल लेंगे। ये बहुत अच्छे से कढ़ाई में बन जाती है बिना फ्राई किए हुए। तो उतने ही घी में मैंने बहुत सारे बिस्किट्स बना के तैयार कर लिए थे। तो ये देखिए चिपकती भी नहीं है, ये बहुत ही आराम से बर्तन को छोड़ देती है। तो आपको अलग से ग्रीस वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये देखिए ये नीचे से भी बहुत अच्छा से पक गया है और ऊपर से भी। ये जब आप उसको तुरंत से निकालेंगे तो ये थोड़ा सा आपको लगेगा कि सॉफ्ट है। अब जैसे ही इसे दो से चार मिनट के लिए छोड़ देंगे, ये बहुत अच्छा से हार्ड हो जाएगा और एक क्रंची हमारा बिस्किट बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने अपने सारे बिस्किट्स को बना के तैयार कर लिए हैं और ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार होते हैं। आपको मन में एक सेटिस्फेक्शन भी होगा कि आपने कुछ हेल्दी और टेस्टी बनाया है, खाया है। तो ये तो हमारा बिस्किट्स बन के तैयार हो गया है मज़ेदार सा। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ ये कितना क्रंची है। ये बहुत ही आराम से टूट जाती है। जब ये बहुत अच्छा से ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम किसी एयर टाइट डब्बे में डाल के रखेंगे।
अब चलिए हम अपना नमकीन बना लेते हैं। तो नमकीन बनाने के लिए मेरे पास इस तरीके की जो नमकीन बनाने वाला मशीन होता है, है। तो हम क्या करेंगे, ये जो एकदम महीन वाली जाली से थोड़ी सी बड़ी जाली होती है उसको यूज़ करेंगे और इसको अच्छी तरीके से हम ग्रीस कर देंगे। आप चाहें तो मोटी वाली भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे बहुत मोटा सेव नहीं बनाना है, तो इस तरीके से ही हम इसको बना के तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले तेल लगा के अच्छा से ग्रीस करने के बाद जाली को सेट कर देंगे और उसके बाद हम इसमें जो हमारा डो है बेसन का थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डाल देंगे। जितना आएगा एक बार में डाल देंगे, आप देख लीजिएगा। तो बस मैं इतना ही डालूँगी एक बार में। एक बार में ये पूरी कढ़ाई में भी आ जाएगी, उसके हिसाब से मैंने डाला है। ढक्कन को अच्छी तरीके से बंद कर देंगे टाइट। यहाँ पे मैंने तेल पहले से ही रख दिया था, तेल हमारा गरम है अच्छा से, तो फ्लेम को थोड़ा सा लो कर देंगे और इस तरीके से हम इसको प्रेस करके अपना सारा जो नमकीन है एक बार में बना के छोड़ देंगे। बस ये हो गया है एक बार का। अब हम इन्हें एक तरफ अच्छा से पकने देते हैं। ये तीन से चार मिनट में अच्छा से सीख जाएगा। मीडियम टू लो फ्लेम ही रखिएगा, हाई नहीं करिएगा। हम इन्हें अच्छे से एक बार वापस से पलट देते हैं। तो दूसरी तरफ भी अच्छा से सेक लीजिए, उलट पलट के ये हल्का सा थोड़ा क्रिस्पी हो जाए। तो मैंने इसको आराम से पलट दिया है। ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है इस तरफ। तो हम दोनों तरफ इसी तरीके से अपना ये नमकीन को बना लेंगे। तो ये लगभग तैयार हो गया। अभी ये सॉफ्ट है, जब हम इसे बाहर निकालेंगे दो मिनट के लिए छोड़ देंगे तो ये बहुत क्रंची सा हमारा एक नमकीन बनके तैयार हो जाएगा। तो तेल अच्छा से झाड़ के मैंने एक बैच का निकाल लिया है और अपना दूसरे बैच का इसमें डाल दिया है पकने के लिए। तो इधर देखिए ये हमारा ये नमकीन बनके तैयार हो गया है। आप एक साथ में इसमें चाट मसाला या फिर काला नमक ना मिक्स करके जब भी सर्व करना है ऊपर से हल्का सा छिड़क के सर्व करिए। ये बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार होते हैं। ये हमारा नमकीन और बिस्किट घर में बन के तैयार हो गया है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। जब ये अच्छे तरीके से ठंडा हो जाए फिर किसी एयर टाइट डब्बे में रखिएगा। तो ये घर पे आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको आपके परिवार को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और एक हेल्दी वे में बनाइएगा। आप इसमें मिठास अपने हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा रख सकते हैं। आप इसमें चीनी की जगह पे गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। आपकी जो चॉइस है आप उसको ले लीजिए। तो एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।